नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics पर। दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं रीट एग्ज़ाम 2021 के लिए संस्कृत के मॉडल टेस्ट पेपर नंबर 45 के बारे में। कुल 100 मॉडल टेस्ट पेपर हम करने वाले हैं। तो साथियों, इससे पहले के जो पेपर है आपने नहीं देखे तो आपको चैनल पर मिल जाएंगे, आप देख सकते हैं। और 30 में से आज आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं आपको लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना है। तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, और यदि चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो कर लीजिए सब्सक्राइब। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है साथियों, सहयोगे विभक्ति भवति, सह के योग में कौन सी विभक्ति होती है? द्वितीया, तृतीया, प्रथमा या षष्ठी। चार विकल्प आपके सामने दिखाई दे रहे हैं साथियों। तो इसका राइट आंसर जो रहेगा साथियों वह कौन सा रहेगा? सह के योग में जो विभक्ति होती है वह कौन सी होती है, ये आपसे पूछा गया है साथियों। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा साथियों? Option number B correct answer हो जाएगा। एक सूत्र है सहयुक्ते प्रदाने, सहयुक्ते प्रदाने, यानी जो सात अर्थ प्रकट करने वाले शब्द हैं, सह, समम, साकम, सार्धम, इन सब में जो है साथियों वह कौन सी विभक्ति होती है? तृतीया विभक्ति होती है सहयुक्ते प्रदाने सूत्र से। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर बनेगा। दूसरा प्रश्न देखिए, संस्कृत पदे प्रत्यय अस्ति, संस्कृत पदे में कौन सा प्रत्यय है साथियों? सत्री, कत, क्विप या तथप। चार विकल्प आपके सामने हैं साथियों। तो प्रश्न नंबर दो का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी ऑप्शन, कत प्रत्यय का प्रयोग किया गया है। इसमें जो शब्द बनेंगे वो बनेंगे संस्कृत, संस्कृता, संस्कृतम। ठीक है, तीनों रूपों में जब पद बनेंगे तो संस्कृत है, संस्कृता, संस्कृतम ये चलेगा, तो कत प्रत्यय लगा हुआ है। अगला है महाकवि पद समास अस्ति, महाकवि जो पद है इसमें कौन सा समास लगा हुआ है? कर्मधारय, द्विगु, तत्पुरुष या अव्ययीभाव। तो साथियों बिल्कुल इजी है, महाकवि में जो है कर्मधारय समास है, महान है जो कवि, महाकवि। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका करेक्ट आंसर बनेगा। अगला है विक्रमो वर्षीयम पद संधि अस्ति, यण, दीर्घ, गुण या वृद्धि। चार विकल्प आपके सामने हैं साथियों। विक्रमो वर्षीयम में कौन सी संधि है? तो साथियों इसमें जो संधि प्रयुक्त हुई है वह है गुण संधि, विक्रम प्लस उर्वशीयम, विक्रमोवर्षीयम गुण संधि का प्रयोग किया गया है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है वर्तते इत्यत्र क्रियापदे अस्ति, प्रथम पुरुष एक वचन, प्रथम पुरुष द्विवचन, प्रथम पुरुष बहुवचन या कोई भी नास्ति। तो साथियों राइट आंसर क्या रहेगा?
वर्तते। राइट आंसर रहेगा साथियों प्रथम पुरुष एक वचन का ये रूप है वर्तते। जैसे याचते, याचेते, याचनते चलता है वैसे ही वर्तते का रूप चलेगा। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। आगे देखिए एक श्लोक दिया हुआ है और पूछा गया है प्रश्न नंबर छः में पद्यांश है छंदे अस्ति, कौन सा छंद है? मालिनी, ये मानिल मानिली नहीं है, मालिनी है, ध्यान रखें। शिखरिणी, इंद्रवज्रा और आर्या। तो आप यहाँ पर काउंट कर सकते हैं वर्ण और बताइए कि कौन सा छंद इसमें प्रयुक्त हुआ है साथियों। प्रश्न नंबर छः का राइट आंसर क्या रहेगा? तो साथियों इसमें आप देख सकते हैं कुल ग्यारह वर्ण हैं और ग्यारह वर्ण हो और पहला जो वर्ण है, पहला वर्ण यदि आपका गुरु हो साथियों तो वहाँ पर कौन सा छंद होता है? इंद्र वज्रा छंद होता है। तो राइट आंसर सी ऑप्शन रहेगा। अगला है आत्मा शब्द लिंगे अस्ति, आत्मा शब्द में कौन सा लिंग है? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग या कोई भी न। तो प्रश्न नंबर सात का राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? आत्मा शब्द जो है हिंदी में स्त्रीलिंग होता है लेकिन संस्कृत में पुल्लिंग रूप में होता है साथियों। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है संप्रेष्य शब्द प्रत्यय अस्ति, संप्रेष्य जो शब्द है इसमें कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है? कत्वा, ल्यप, यत या ण्यत, चार विकल्प आपके सामने हैं साथियों। प्रश्न नंबर आठ का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा इसमें ल्यप प्रत्यय लगा हुआ है साथियों। यदि आगे उपसर्ग हो और पीछे ये आए तो वहां पर कौन सा होता है? ल्यप प्रत्यय होता है साथियों। Option number B correct answer रहेगा। अगला है इवांतरात्मा पद संधि विच्छेद कुरुत, इवांतः प्लस आत्मा, इव प्लस अंतरात अंतराता, इवान इवारंत प्लस आत्मा या कोई भी नास्ति। तो साथियों प्रश्न नंबर नौ का राइट आंसर क्या रहेगा? इवांतः प्लस आत्मा, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर रहेगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगला है संप्रेष्य पदे उपसर्गे अस्ति, संप्रेष्य शब्द में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है? तो साथियों प्रश्न नंबर दस का जो राइट आंसर रहेगा वह रहेगा ऑप्शन नंबर ए, सम उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। अगला है अंतःस्थ वर्णानाम कर्म के, अंतःस्थ वर्ण जो यण वर्ण कहलाते हैं साथियों, इनका क्रम क्या होगा ये पूछा गया आपसे। चार विकल्प आपके सामने हैं। ग्यारह नंबर का राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, य व र ल, ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है आपको वाच्य परिवर्तन करना है। सीता क्रीडति क्या बनेगा साथियों? सीता क्रीडति, इसको आपको भाववाच्य में ट्रांसलेट करना है।
तो क्या बनेगा रूप? सीता का जब तृतीया विभक्ति एक वचन लगाएंगे तो सीतया क्रीडयते। जी हाँ दोस्तों, बी ऑप्शन रहेगा, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है अहम विद्यालयम गच्छति अस्य वाक्य अशुद्धम शब्द के, इसमें अशुद्ध शब्द क्या है? अहम विद्यालयम गच्छति। क्या आएगा साथियों? अशुद्ध शब्द कौन सा है साथियों प्रश्न नंबर तेरह में? तो तेरह का राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? गच्छति नहीं आएगा साथियों, गच्छामि आएगा, क्योंकि अहम के अनुसार जब यहाँ पर लगेगी क्रिया तो गच्छामि आएगा, गच्छति यहाँ पर गलत है, इसलिए बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है तस्मै गुरुवे नमः, तस्मै गुरुवे नमः रेखांकित पदे प्रश्न निर्माण करिष्याम। तस्मै के नीचे अंडरलाइन है साथियों, आपको प्रश्न निर्माण करना है। इसमें क्या बनेगा इसका रूप? तस्मै की जगह क्या आ जाएगा? तस्मै आपको पता है चतुर्थी विभक्ति है, तो यहाँ पर चतुर्थी विभक्ति लेके आएंगे तो राइट आंसर बन जाएगा कस्मै, option number B correct answer बनेगा। अगला है विद्या विहीन पशु अस्य सूक्ति लेखक के, इस सूक्ति के लेखक कौन है? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो पंद्रह नंबर का राइट आंसर क्या रहेगा? भरतहरि, विष्णु शर्मा, कालिदास या बाणभट्ट। तो इसका राइट आंसर रहेगा भरतहरि, ऑप्शन नंबर ए। अगला है खंडान्वय विधि प्रयाग है क्रियते, खंडान्वय विधि का प्रयोग करते हैं, प्रयोग है क्रियते पद्य शिक्षणे, गद्य शिक्षणे, नाटक शिक्षणे या कथा शिक्षणे। तो खंडान्वय विधि आप सभी को पता होनी चाहिए, पद्य शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि भी है। ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न नंबर सत्रह है संस्कृत भाषा शिक्षण से सिद्धांत अस्ति, सरलात् कठिनम प्रति, स्वाभाविकता सिद्धांत, आगमनात् निगमनम प्रति या सर्वे। तो ये सत्रह नंबर में पूछा गया है संस्कृत भाषा शिक्षण का सिद्धांत है। जी हाँ साथियों, प्रश्न नंबर सत्रह का राइट आंसर क्या रहेगा? Option number D correct answer रहेगा साथियों। अगला है किरातार्जुनीयम कस्य कृति अस्ति, किरातार्जुनीयम की कौन सी कृति है? भारवी, पाणिनि, कालिदास। किरातार्जुनीयम जो है ये किसकी कृति है ये पूछा गया है साथियों, तो राइट आंसर रहेगा Bharavi, option number A correct answer रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए साथियों, नाटक शिक्षण से विधि नास्ति, नाटक शिक्षण की विधि कौन सी नहीं है? आदर्श नाट्य विधि, अभिनय विधि, रंगमंच विधि या आगमन विधि। तो प्रश्न नंबर उन्नीस का राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? नाटक शिक्षण की कौन सी विधि नहीं है? तो आगमन विधि जो है साथियों नाटक शिक्षण की नहीं है, ये आपके व्याकरण शिक्षण की विधि है साथियों। कौन सी? व्याकरण शिक्षण की विधि है आगमन विधि। तो नाटक शिक्षण की कौन सी नहीं है? आगमन, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा।
अगला क्वेश्चन देखिए साथियों, प्रश्न नंबर 20 है, व्याकरण से पर्यायो अस्ति। व्याकरण का पर्याय क्या है? शब्दानुशासनम, राष्ट्रानुशासनम, अनुशासनम या सर्व। तो राइट आंसर क्या रहेगा? व्याकरण से पर्यायो अस्ति, राइट आंसर रहेगा आपका option number A correct answer रहेगा शब्दानुशासनम। और शब्दानुशासनम व्याकरण शिक्षण को किसने कहा साथियों? पतंजलि ने कहा, ये भी ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है शिक्षण सूत्रम विद्यते कठिनात् कठिनम प्रति, कठिनात् सरलम प्रति, सरलात् कठिनम प्रति या सरलात् सरतम सरलम प्रति। शिक्षण सूत्र जो है कौन सा है? तो साथियों राइट आंसर क्या रहेगा? सरल से कठिन की ओर। जी हाँ साथियों, सरलात् कठिनम प्रति, option number C correct answer बनेगा। अगला है पठन कौशल से विधि नास्ति। पठन कौशल की विधि नहीं है। दृष्ट लेखन विधि, पद पद्धति, वाक्य पद्धति या कथा पद्धति। तो साथियों प्रश्न नंबर 22 का राइट आंसर क्या रहेगा? पठन कौशल की विधि नहीं है तो दृष्ट लेखन विधि जो है ये आपके लेखन कौशल की विधि है, लेखन कौशल की विधि है साथियों, तो ए ऑप्शन करेक्ट आंसर बनेगा। अगला है गद्यम कति विधम, द्विविधम, चत्वारि, त्रिय या एक विधम। गद्य जो है कितने प्रकार का होता है ये पूछा गया प्रश्न नंबर 23 में साथियों। तो गद्य की कितनी विधाएं हैं? दो विधाएं हैं। Option number A correct answer रहेगा। एक होता है कथा और दूसरा होता है आख्यायिकी, आख्यायिकी। ठीक है साथियों, तो option number A correct answer रहेगा। अगला है महावीर चरितम कस्य कृति अस्ति। महावीर चरितम किसकी कृति है? चार विकल्प आपके सामने है साथियों। प्रश्न नंबर 24 का राइट आंसर क्या रहेगा? तो राइट आंसर रहेगा भवभूति की एक कृति है साथियों, ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला है कस्मिन कौशले वर्तनीम अधिकम महत्वम दीयते। किस कौशल में वर्तनी को अधिक महत्व दिया जाता है? श्रवण कौशले, लेखन कौशले, पठन कौशले या कथ कथनके। तो साथियों राइट आंसर क्या रहेगा? लेखन कौशल में जो है वर्तनी को अधिक महत्व दिया जाता है, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर बनेगा। वीडियो को लाइक जरूर कर दें। अगला है लिखित परीक्षा या भेद है नास्ति। निबंधात्मक प्रश्न है, लघुरात्मक प्रश्न है, शलाका परीक्षा या वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। लिखित परीक्षा का भेद नहीं है। तो साथियों राइट आंसर क्या रहेगा? शलाका परीक्षा जो है साथियों ये है मौखिक परीक्षा का भेद। कौन सा है? मौखिक परीक्षा का भेद है। तो लिखित परीक्षा का भेद कौन सा नहीं है? शलाका नहीं है। Option number C correct answer बनेगा। अगला है कस्मिन विकल्पे भाषा विकासाय मूल्यांकन से अवसरम प्राप्तं भवति। सांस्कृतिक समारोह है, बाल सभायाम, प्रार्थना सभायाम, एते सर्वेषु। भाषा विकास का मूल्यांकन का अवसर प्रदान करने के लिए इसमें से कौन सा विकल्प सही है? तो राइट आंसर क्या रहेगा साथियों 27 का? एतेषु सर्वेषु, एते सर्वेषु, ऑप्शन नंबर डी। अगला देखिए अति लघुत्तरात्मक प्रश्न प्रश्नानाम उत्तर सीमा स्यात्। अति लघुरात्मक जो प्रश्न होते हैं उनकी उत्तर सीमा कितनी होती है? पृष्ठकम, परुवाक्यम, एकम वाक्यम या वाक्यम द्वयम। तो साथियों अति लघुरात्मक जो प्रश्न होते हैं उनकी उत्तर सीमा जो होती है एक वाक्य होती है, एक वाक्य में उसके उत्तर दिए जाते हैं। Option number C correct answer रहेगा। अगला है निदात निदानात्मिका उपचारात्मिका च शिक्षण क्रिया प्रचलित शिक्षक से इच्छोपरि छात्राणाम रुचि पर्यंतम यावते छात्राणाम दुर्बलता दूरी न भवति या एते सर्वे। साथियों पूछा गया है निदानात्मक और उपचारात्मक जो शिक्षण है कब तक चलना चाहिए साथियों, कैसे होना चाहिए? इसका राइट आंसर क्या रहेगा साथियों? जब तक छात्रों की दुर्बलता दूर नहीं हो जाए, यानी सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है मूल्यांकन प्रकार नास्ति, मूल्यांकन का प्रकार नहीं है, रूपक, नियुक्ति, संकलन या कथन। तो साथियों राइट आंसर क्या रहेगा? मूल्यांकन के दो भेद भी माने गए हैं, चार प्रकार भी माने गए हैं, ध्यान रखना है। तो इसमें कथन जो है वो शामिल नहीं है, डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। तो साथियों ये थे तीस क्वेश्चन और तीस में से आपके कितने सही हुए आप ज़रूर बताएं कमेंट में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में साथियों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.